नमस्कार, कैसे हैं आप? Uttar Pradesh में एक विधानसभा का चुनाव अखिलेश यादव के लिए जीवन मरण का बना दिया गया है। दरअसल घोसी क्षेत्र विधानसभा में चुनाव की घोषणा हुई और bjp के उम्मीदवार का सीधा टक्कर समाजवादी पार्टी से, लेकिन सुभाषपा के सुप्रीमो ओपी राजभर ने यह कह करके कि मैं एक मां बाप की औलाद नहीं यदि समाजवादियों को अखिलेश यादव को सैफई नहीं घुसा दिया। Uttar Pradesh में समाजवादी पार्टी और उसके सुप्रीमो के लिए कोई ऐसी बात कहे तो तिलमिलाहट कैसी होगी ये समझा जा सकता है। लेकिन बात महत्वपूर्ण ये है कि घोसी विधानसभा क्षेत्र से जो उम्मीदवार खड़ा हुआ है वो सुभाषपा का तो है नहीं, वो तो भारतीय जनता पार्टी का है। दारा सिंह दरअसल समाजवादी पार्टी से ही विधायक थे, लेकिन इस्तीफा देकर bjp में शामिल हो गए विधानसभा सीट गंवा करके। सत्ता की का लालच हुआ होगा। लेकिन दारा सिंह चौहान जिस क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं वो दलित और मुस्लिम बहुल क्षेत्र है, फिर भी वो जीते समाजवादी पार्टी में रह। उनके सामने समाजवादी पार्टी ने अपने पुराने उम्मीदवार को खड़ा किया है। मुस्लिम और दलित आबादी वाले इस क्षेत्र में सुभाषपा के से कोई उम्मीदवार तो नहीं खड़ा हुआ, लेकिन ताल ओपी राजभर ने क्यों छेड़ा है? दरअसल ओपी राजभर के कई सारे ऐसे रोचक बयान आपको याद होंगे जो ऐसा लगता है कि अखिलेश यादव को खुजली दिलाने के लिए उन्हें बुलाया गया। यह कह देना कि सैफई घुसा दूंगा, ये बात ऐसी है कि माना जाता है कि समाजवादी पार्टी का पूरे विकास का केंद्र सैफई ही हुआ करता था। एक समय जब अखिलेश यादव के पप्पा Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री हुआ करते थे तब, या फिर अखिलेश यादव Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री हुए तब, सैफई ही समाजवादी पार्टी के सत्ता का केंद्र हुआ करता था। देश का, बॉलीवुड का कौन ऐसा नायक खलनायक ना हुआ होगा जो पैसा पाकर सैफई में ठुमके ना लगाया हो। सैफई की जनता को एक गर्व महसूस होता था कि दुनिया के लोकप्रिय नायक नायिका उसके यहाँ आकर के अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव के सामने ठुमके लगाने को बेबस होते हैं। कई बार सवाल ये उठता है कि आखिर फिर आज वो ठुमके सैफई में क्यों नहीं लगाए जाते? क्या देश की या यूं कहें कि Uttar Pradesh की जनता की गाढ़ी कमाई सैफई में बहाया जाता था इन मवालियों नचनियों के ऊपर? और वहीं चोट मार रहे हैं ओपी राजभर यह करके कि असली माँ बाप का बेटा ना हुआ, असली माँ बाप का औलाद नहीं हुआ कि अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी को सैफई में ना घुसा दिया। घोसी आखिर 2024 के चुनाव के घोषणा का केंद्र क्यों बन गया? विधानसभा में स्वयं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अखिलेश को बबुआ बनाकर मानते हैं। बार बार ये कहना उनके चचा शिवपाल यादव से कि कुछ समझाओ इसे, ये बताता है कि योगी ना सिर्फ उन्हें बौना करके विधानसभा में अपमानित करते हैं, किस व्यक्ति को इतनी बड़ी पार्टी का सुप्रीमो बना दिया। अब ओपी राजभर जहां चोट मार रहे हैं, इससे ये लगता है कि राजभर को भाजपा में लाया ही इसीलिए गया है कि Uttar Pradesh में कहते हैं ना कि सुई तलवार का काम नहीं कर सकता और तलवार सुई का। जातिवादी राजनीति करने वाले अखिलेश यादव जहां पत्रकारों से पूछ लेते हैं कि कौन जात हो, अच्छा मिश्रा जी हो, तब तो ऐसा करोगे ही। मतलब वो दर्शाने की कोशिश अपने जनता को करते हैं कि वो पिछड़े हैं, इसीलिए उन्हें अपमानित किया करता है कोई सवर्ण पत्रकार या सवर्ण योगी आदित्यनाथ। इसीलिए ओपी राजभर उन्हें वहां चोट मारते हैं जिसे कई बार बिलो द बेल्ट कह दिया जाता है। राजभर क्यों ऐसे चोट अखिलेश को मार रहे हैं जो चोट योगी के चोट से भारी पड़ रहा है? इसे ही राजनीति का रंग कहते हैं और Uttar Pradesh में 2024 के चुनाव से पहले ये रंग चढ़ गया है। तो समझ में आएगा कि आखिर ओपी राजभर को लाया क्यों गया है। बहुत बहुत धन्यवाद।